अलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग देखिए आज हमने वेच पोहा बनाया है आप इस तरह स्थ बनाएं बहुत ही टेश्टी बनता है किसी वक्त बना के आप इसे खा सकते हो आपको पसंद की साफ सचीया भी इसमें एड कर सकते हो चलिए आपको बताते किस तरह बनाया जाता अलू कट करके यहां पर टमाटर हमने पतले स्लाइस में कट कर लिए हैं यह दिखिए खिले खिले से बनने बाद इसी तरह से रहेंगे इन सबको फ्राइग करते हैं तेल गरम हो गया इसमें जीरा डाल देते हैं इस तरह से इसके साथ में थोड़ा सास अच्छा लगता है य अच्छा लेते हैं अब टमाटर और आलू को डाल देते हैं यह फटाफट बन जाता है रहें रहता है जो ब्रेक्पास्ट करते हैं उसके लिए बहुत अच्छा है यह अच्छा लेते हैं अधा चमाच मैढ़ मश्भीच अब नमक कर देघ कर लेते हैं अच्छा और आर बंटार पैोडर आप जितना बनाइया बेशी अआशा भाल है धनीन शायर धली ड़िक डाले अभावं आदिक तरह से बस यहो गये स хотите मिक्स कर लेते हैं देखिए यह हो गया यह बहुत लाजवा बहुत टेस्टी बनता है किसी वर्च inaud it किसी वक्त भी आब इसे बनाके खा सकते हों लोग इस पोहा डाल को कि अच्छी से खिले खिले हैं कि मिक्स कर देते हैं सब को हम देखिए इसमें स्वात के सब नमक मिला देंगे अब वेच को है इस तरह बना के खाई यह बहुत अच्छा लगेगा खाने में और बच्चों को बड़ों को सबी को बहुत पसंद आता है जो डाइट करते हैं उनके लिए भी अच यह स्थ पॉछा है से इससमें सवाद के साथ हम नमक डाल देते हैं इस तरह है इस तरह से मिक्स और निम्बुरी सिड़े रहे हैं अच्छ है इस चैनल आए धें लिग्व०्elnश नाया थे लिएग्षाव मेरा सत तंज में टिया गेस कर दे रहे हैं जल दो जिससे अच्छा फ्लेवर आएगा ये देखिए हमारा पुआ हो गया है तयार इसके उपर सम्धनिया पति डाल दे रहे हैं इस तरह से पसंद के रिकॉर्डरी इस पर सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को ज़रू दबाइए कि जिस तरह नोटिस्पिकेशन आप तक पहुं करता है तक झाल सम्दनिया पहुंग।